उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में चार सो तीन सीटों पर जो खाता नहीं खोल पाए केवल जमानत ही चप्त करवाई हैं उन लोगों की हालत हिमाचर प्रदेश पर वही होने वाली है जनके संगठन के ही अध्यक्ष, संगठन महामंत्री, मैला मोर्चा अध्यक्ष वे पार अध्यक्ष और बाकी प्रमुख नेता छोड़ गए हों का जमीर पर कुछ है मैं यही कहूंगा विबक्ष को जरा आपने 2004 से 2014 का कारकाल देखना चाहिए मैंगाई दर्जिस समें 14 प्रतिशक थी डबल डिजिट में उस समय अंतराष्टिये परिस्थितियां ऐसी नहीं थी क कि दो साल महामारी के गुजरे हो सप्लाई चेन में बाधा बनी हो रश्या यूक्रेन जैसी वार चल रही हो इसका प्रभाव भारत पे नहीं पूरे विश्में हुआ है और एक बड़ा इसका प्रभाव आपको प्रोसी राज्यों में देखने को मिल रहा है तो प्रोसी यहां पर पिछले 30-30 साल में कोई इंफलेशन नहीं थी महंगाई नहीं थी वहां पर भी महंगाई दर बड़ी है क्योंकि कोविट की मार और कुल मिलाकर यह जो यूद्ध है इसकी मार सप्लाई चेन की डिस्रप्शन जेकार यह यह बाधा यह व्यव्यप्धान यह सतरों देखने को बिल रहा है इस महीने तक लगातार मुफ्त में अनाज देने का काम भारत की सरकार यानि के नरेंद्र मोधी जी की सरकार में किया यही नहीं भारत एक ऐसा देश है जिसने 190 क्रोड से जादा वैक्सीन बिलकुल मुफ्त में लगाने का काम किया भारत एक ऐसा जहां पर यह जो गरीबी दर है, वो कम हुई, यह लोग गरीबी से पाहर निकले हैं, यह भारत की सरकार नहें कहती, यह विश्व की अजन्सिस आज कह रही है, तो पर वापे सरकार बनाएंगे, पहले से ज्यादा सीटे बनाएं, लेकर बनाएंगे, डबल एंजिन की सरकार का लाँ भी मत्र परदेश को मिला है घाज़ार्मों क्रोरो पे के प्रजेक्टी हंपर लागू हुए है जेयरांटी ने शांदार काम किया है, हम एक बर फिर यहां पर सरकार बना है तुक्व्सपा क्वाकी पार्टी ना कब से टाय करना शुरू कर दिया है हमारी पार्टी में पार्लिमेंटरी बोर्ड है, शेश नेतर तवे वो तैय करता है, किसको क्या जिम्मेदारी देनी है, और कम से कम दूसरे दल तो हमारे हाँ तैय नहीं करते कि कौन क्या जिम्मेदारी संबाने का.